दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई अपडेट के साथ हमारे YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि बेरोज़गारी भत्ते के फॉर्म तो कब तक के अप्रूव हुए, यानी कि अभी तो अप्रूव वाला प्रोसेस फ़िलहाल वो शुरू हो चुका है, जिसका आपको काफ़ी समय से इंतज़ार था कि हमारा बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म अप्रूव तो कब होगा। मुझे भी बहुत सारे तो कमेंट इसी बात पर आते हैं कि तो मेरा बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म तो वेरीफाई हो गया, लेकिन अभी तक अप्रूव तो नहीं हुआ। तो उन सभी के लिए तो खुशखबरी की बात है कि अभी बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म अप्रूव होना शुरू हो गया। तो मेरे पास अपडेट आई है, उसके अंदर ये बताया गया है कि तो बेरोज़गारी भत्ते के फॉर्म अप्रूव होना शुरू हो गए। इसके अंदर आपका तो जनवरी के अंदर जिनका सत्रह वो जनवरी से पहले पहले का बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म अभी तो अप्रूव होना शुरू ये तो हो गया, यानी कि आप स्क्रीनशॉट के रूप में भी आप तो देख सकते हो और मेरे पास अपडेट है, मैं आपको तो सुना भी देता हूँ। यानी कि तो तो मुझे तो दो तो मुझे तो दो मेरे तो दोस्तों ने बताया है कि जिनका सत्रह जनवरी दो हज़ार तो बीस को सत्रह जनवरी दो हज़ार तो बीस से पहले पहले तो बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म तो वेरीफाई हुआ, उनका अप्रूव हुआ है वो तीस नौ दो हज़ार बीस को, यानी कि तीस सितंबर दो हज़ार बीस को उनका बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म अप्रूव हो गया है। और वो दूसरा तो अप्रूव वाला प्रोसेस हुआ है तो हुआ तो दस एक दो हज़ार बीस को तो वेरीफाई हुआ और उनका बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म भी तो तीस नौ दो हज़ार बीस को तो अप्रूव होगा, यानी कि आपका सत्रह वो जनवरी से पहले पहले के बेरोज़गारी भत्ते के फॉर्म अभी फाइनली अप्रूव होने शुरू हो गए। मैंने इससे पहले भी मैंने वीडियो के रूप में जानकारी बताई कि वो चौदह तारीख यानी कि तो कुछ कुछ वो कैंडिडेटों का इससे पहले भी अप्रूव होगा, लेकिन अभी सत्रह वो जनवरी से पहले पहले जिनका भी बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म तो वेरीफाई हो गया था उनका अप्रूव हो गया है। और इसके बाद हम बात करेंगे कि अब तो भत्ता तो कब मिलेगा, यानी कि जिनका बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म तो अप्रूव्ड हो गया उनका बेरोज़गारी भत्ता कब मिलेगा। तो दोस्तों आपको अपना बेरोज़गारी भत्ता अभी आपका फॉर्म अप्रूव्ड वो जैसे कि आपका वो सितंबर के अंदर आपका फॉर्म तो अप्रूव्ड हुआ है तो आपको तो अक्टूबर के अंदर उनका भत्ता मिल जाएगा। और और अभी जिनका बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म तो तो वेरीफाई है तो उनका भी अभी तो अप्रूव्ड होना है, जैसा कि वो शुरू हो गया तो उनका भी बेरोज़गारी भत्ते का फॉर्म अब तो जल्दी अप्रूव हो जाए, क्योंकि दोस्तों सरकार का वो टारगेट है कि एक साल के अंदर एक एक लाख साठ हज़ार को बेरोज़गारी भत्ता दिया जाता है। तो उसके अंदर तो बहुत सारे तो कैंडिडेट ऐसे होते हैं जिनके दो साल तो कंप्लीट होने के बाद वो मतलब ऑटोमेटिक उनके नाम हटते हैं तो नए तो फॉर्म अप्रूव हो जाते हैं। तो इसी प्रोसेस के अंदर तो, तो जैसे जैसे यहाँ से तो संख्या तो घटेगी वैसे वैसे वहाँ पर आपको तो वेरीफाई फॉर्म वाले की अप्रूव वाली संख्या बढ़ेगी। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आप में तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपका मतलब कौन से तो डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, ताकि आपको उस तो डिस्ट्रिक्ट की तो आपको उस तो ज़िले की पल पल की अपडेट समय पर मिलती रहेगी। Thank you दोस्तों।